Welcome दोस्तों, मैं आज आपको बताने वाला हूं सिर्फ 3 ट्रिक अपनानी है दोस्तों, सिर्फ 3 ट्रिक। अगर वो 3 ट्रिक आपने अप्लाई कर ली तो 101% अगले 2 से 3 घंटे के अंदर आपका चैनल ना सर्च में आए तो 200% की गारंटी है मैं दे रहा हूं आपको 200। तो चलो आज की वीडियो शुरू करते हैं। Myself doctor Yash Yadav, my YouTube channel technical doctor Yash में आपका welcome है। तो चलो दोस्तों आज की वीडियो हम शुरू करते हैं फोन की स्क्रीन पर।
चलता हूँ आपको
तो चलिए दोस्तों, अब आपको क्या करना है, सबसे पहला काम दोस्तों, सबसे पहला काम आपको क्या करना है, सबसे पहला काम आपको क्या करना है दोस्तों, YouTube channel बनाना। सबसे पहले ये बात नए यूट्यूबर बड़ा ध्यान से सुने, जो न्यू यूट्यूबर है और अपना चैनल बनाने की सोच रहे हैं वो लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है दोस्तों। और आज इस वीडियो को अगर आपने स्किप कर दिया तो 101% आप कभी YouTube channel पे अपने चैनल को सर्च में ला ही नहीं सकते। तो दोस्तों चलो मैं आपको लेके चलता हूं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर और आज मैं बताने वाला हूं आपको सबसे पहला काम क्या करना है। दोस्तों आप कोई भी चैनल जब क्रिएट करते हैं तो उल्टा सीधा कोई भी नाम उसमें डाल के और बना देते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है दोस्तों। पहला काम आपको क्या करना है, YouTube channel में जाना है। यूट्यूब में जाने के बाद में एक काम आपको सबसे पहले जरूर करना है, जो भी आपने नाम अपने चैनल का बनाने के लिए सोच रखा है उस नाम को यहाँ यूट्यूब में एक बार सर्च करना है जरूर, नहीं तो आपका चैनल सर्च में नहीं आएगा। क्यों नहीं आया, उसका रीजन है। उसका रीजन ये है कि आप चैनल का नाम जो रखते हैं ऑलरेडी उस बहुत सारे चैनल आपके पहले उस नाम से बन चुके हैं। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो भी नाम आपने सोच रखा है आप यूट्यूब वाले लोगों पर क्लिक करना और यहाँ पे टर्न ऑफ इंकॉग्निटो पे आपको क्लिक करना है सेकंड नंबर पे। अब सेकंड नंबर पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ सर्च में वो नाम डालना है जो नाम आप अपने YouTube channel का रखना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप वो नाम डाल के सर्च करना है कि उस नाम से आपको देखना है कोई पहले से कोई चैनल तो नहीं है। अगर है तो आप नाम को बिल्कुल यूनिक कर दें, अपना बिल्कुल अलग अपना नाम रखें जिसके उस नाम से कोई दूसरा चैनल नहीं होना चाहिए। दूसरा काम आपको क्या करना है दोस्तों, दूसरा काम आपको ये करना है, आपको जाना है फिर चैनल बनाने के बाद आपको जाना है, दूसरी ट्रिक क्या अपनानी है, आपको जाना है क्रोम ब्राउजर में। क्रोम ब्राउजर में जाने के बाद में आपको क्या करना है, अपने चैनल को यहाँ पे स्टूडियो मोड में खोलना है। तो स्टूडियो मोड में खोलने के लिए क्या करना है, यहाँ पे सर्च करना है studio.youtube.com। देखो दोस्तों जैसे ही आप सर्च करोगे यहाँ पे नीचे आ गया studio.youtube.com। अब आपको सबसे ऊपर वाली लाइन पे सर्च करना है, आपका जो भी चैनल आपने वहाँ बनाया है वो चैनल आपका यहाँ पे स्टूडियो फॉर्म में खुल जाएगा। अब इसको जैसे ही ये चैनल खुलता है तो यहाँ पे सिर्फ एक काम करना है। पहला काम आपने कर दिया, अपने नाम को अच्छे से सर्च करके एक यूनिक नाम रख दिया, अपना चैनल बना लिया। अब दूसरा काम आपको स्टूडियो में आके करना है, वो क्या करना है, जैसे ही स्टूडियो फॉर्म में खुल गया अपना फ़ोन एक बार ज़रूर चेक कर लेना है।
डेस्कटॉप साइड, देखो मेरा डेस्कटॉप साइड में पहले से है, तो आपको अगर डेस्कटॉप साइड में आपका फ़ोन है आपको डेस्कटॉप साइड में जरूर कर लेना। उसके बाद आपको यहाँ पे आना है, इस साइड में कोने वाले आइकन में, इस कोने वाले आइकन में ये सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको इस तरीके का पेज खुल के आएगा, इस तरीके का पेज खुल के आएगा। अब आपको यहाँ पे सेकंड नंबर पे चैनल का नाम आ रहा है, चैनल पे क्लिक करना है सिर्फ यहाँ पे, और कुछ नहीं करना। यहाँ पे चैनल का नाम में यहाँ पे देखो नीचे सबसे पहले अपनी कंट्री सिलेक्ट कर लेनी है, इंडिया, आप जो भी कंट्री से हैं वो कंट्री सिलेक्ट कर ली। बाकी नीचे जो कीवर्ड का ऑप्शन आ रहा है, कीवर्ड अपने चैनल के नेम से यहाँ बनाने हैं अलग अलग एंगल में, छोटी स्पेलिंग में, बड़ी स्पेलिंग में, गलत स्पेलिंग में, गलत चैनल डालना है, यानी कई प्रकार से अपने यहाँ पे कीवर्ड्स बना के 10 से 12 यहाँ पे अपने केवल चैनल के नेम से ही बना के छोड़ देने हैं और यहाँ पे सिंपल सा सेव कर देना। सेव करने के बाद में यहाँ से क्लोज कर देना है दोस्तों। क्लोज करने के बाद ये हमारा दूसरा काम हो गया। अब हमें तीसरा काम क्या करना है, तीसरा काम फिर हमको YouTube channel में आना है, YouTube में आना है और इसको हमें एक बार मैं आपको दोबारा से बताता हूँ। YouTube channel में आने के बाद में फिर से अपने YouTube के लोगों पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद टर्न ऑन इंक्लोगोटिक में आपको सेकंड नंबर पे फिर से जाना है और यहाँ पे इसी जो कोने के ऊपर जो आपका बटन आ रहा है इसी पे आपको क्लिक करना है। सॉरी, यहाँ पे आपको सर्च करना है। सर्च में आपने पहले वो नेम डालना है, जैसे मेरा नाम है Technical Dr yash, यहाँ पे मैंने अपना नाम सर्च किया और देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर मेरा चैनल का नाम आ गया Technical Dr yash. अब आपको यहाँ पे दूसरा काम करना, आपका नया चैनल होगा तो आपको यहाँ पे बिल्कुल सर्च में दिखाई नहीं देगा। अब आपको क्या करना है, ये 3 डॉट पे जो क्लिक करना है, यहाँ पे जो कोने में 3 डॉट है यहाँ पे आना है सर्च फिल्टर्स में। सर्च फिल्टर्स में आने के बाद में टाइप में ऑल की जगह आपको करना है यहाँ पे चैनल। चैनल करने के बाद में अपलोड डेट में आपको करना है आपने यहाँ पे चाहे एनी टाइम आपका अगर एक वीक हो गया है चैनल सर्च में नहीं आ रहा तो आप जो है this week कर सकते हैं, this month कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे this week करके अप्लाई कर देता हूँ और अपने चैनल को यहाँ पे फिर से सर्च करता हूँ। अब आपके जो भी चैनल होगा, अगर इस नाम पे कोई चैनल होगा तो वो सामने आ जाएगा, नहीं होगा तो आपका चैनल यहाँ पे सर्च आएगा। दिन में 2 से 3 बार यहाँ पे ये काम जरूर करना है। अगर आप दिन में 2 से 3 बार करते हैं तो 2 से 3 घंटे के अंदर आपका चैनल सर्च में आने लगेगा, ये मेरी गारंटी, वो भी 200%। I hope ये दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बाकी मैं आपको यूट्यूब से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो लेके आने वाला हूं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे क्या होगा मेरे आने वाली प्रत्येक वीडियो आप तक सही समय से पहुंच जाएगी दोस्तों। तो चलिए आज के लिए इतना ही। तो दोस्तों जय हिंद, जय भारत।